जय हिंद साथियों। तो CRPF head constable ministerial ASI recruitment 2022 के ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। तो twelfth pass candidate male and female दोनों इसमें आवेदन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग इसमें आवेदन जरूर कीजिएगा क्योंकि ट्वेल्थ पास हेड कांस्टेबल की ये सबसे बड़ी भर्ती है। इतनी वैकेंसी आपको किसी भी फोर्स में देखने को नहीं मिलेगी हेड कांस्टेबल के पोस्ट पर। तो आप लोग इसमें आवेदन जरूर कीजिएगा। किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं उसका प्रोसेस आज की इस वीडियो में बताएंगे। रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक का सारा स्टेप आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आप इजीली अपना फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। सभी इंपॉर्टेंट एंड लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाते हैं।
तो हम बात करने वाले हैं SSC CHSL के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाती है। चक्षु पब्लिकेशन की ये बुक एसएससी के लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के बेस पर बनाया गया है। अभी जो SSC CHSL के एग्जाम में कुछ चेंजेस किए गए हैं तो उसे ध्यान में रखकर इस बुक को तैयार किया गया है। इसके जरिए आप अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं। इस बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए, ये जो टायर फर्स्ट आपका होना है 2023 के लेटेस्ट पैटर्न के बेस पर इसे तैयार किया गया है। तो इसे आप ऑनलाइन बाई कर सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस बुक के जरिए आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी कवर किए हैं जो भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो सारे क्वेश्चन का कलेक्शन इसमें आपको मिल जाता है। तो इसे आप बाई कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो चलिए हम बात कर लेते हैं इसका फॉर्म किस तरीके से फिल करना है। यहाँ पर देखिए, इसका फॉर्म फिल करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर आना है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप गूगल पर सीआरपीएफ लिख के सर्च करेंगे तो आप यहाँ पर आ सकते हैं। वैसे डायरेक्ट लिंक इसका मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उस पर आप क्लिक करके यहाँ पर आ सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। तो जैसे आप सीआरपीएफ की वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पर आप पहुँच जाएंगे, यहीं पर आपको होम पेज पर ही इसका लिंक मिल जाएगा। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप इस पोर्टल पर पहुंच जाएंगे। अब यहां पर आने के बाद देखिए अपने सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। यहां पर आप देख सकते हैं इसका जो ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट है वो 4 जनवरी 2023 से स्टार्ट है और 25 जनवरी इसका लास्ट डेट रहेगा। तो इससे पहले आप आवेदन कर दीजिएगा। चलिए इसमें सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो इस रजिस्टर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो ऐसा प्रोसेसिंग होगा और आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा। इसे आपको क्लोज कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं सभी इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं, तो इसे आपको क्लोज कर देना है। अब यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा कि आप किस पोस्ट में आवेदन करना चाहते हैं। यहाँ पर दो पोस्ट है, एएसआई का, हेड कांस्टेबल का। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप ट्वेल्थ के बेस पर आवेदन कर रहे हैं तो आप हेड कांस्टेबल में ही आवेदन कीजिएगा, क्योंकि एएसआई में वही कैंडिडेट आवेदन करते हैं जो शॉर्ट हैंड सीखे रहते हैं, जिनकी टाइपिंग अच्छी होती है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नेम एंटर करना होगा। जो भी आपका नेम होगा आप यहाँ पर इसे एंटर करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा, तो जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ से उसे कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अल्टरनेट मोबाइल नंबर अगर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अदरवाइज इसे आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी एंटर करेंगे, उसके बाद उसे कंफर्म करेंगे। उसके बाद इस I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस कैप्चा को फिल करके इसे वेरीफाई करेंगे। अब जैसे आप यहाँ पर अपना डिटेल्स एंटर करके इस कैप्चा को फिल करके इसे वेरीफाई करेंगे तो ऐसा ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपका ये वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद अब आपको यहाँ पर वेरीफाई करना होगा कि जो भी आपने पोस्ट सेलेक्ट किया है वो सही है या फिर अगर आप यहाँ से कुछ चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अपना नेम वेरीफाई करेंगे, मोबाइल नंबर वेरीफाई करेंगे एंड अपना ईमेल एड्रेस वेरीफाई करेंगे। अब जैसे आप इसे वेरीफाई कर देंगे उसके बाद आपको इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पर आप एक बार अच्छे से सब कुछ चेक कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप यहाँ से एक बार सबमिट कर देते हैं तो आप दोबारा एडिट नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपका सब कुछ सही है तो आपको इस ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो जाएगा, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। अब आपको इसे क्लोज कर देना है। अब आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा। अब आपको यहाँ पर इस एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, गो टू एप्लीकेशन पर। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन ओपन होके आ जाएगा। कुछ इस तरीके से लोडिंग लेगा। उसके बाद आपको फॉर्म फिलिंग का पेज ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा ऑप्शन आएगा, इसे आपको क्लोज कर देना है। अब यहाँ पर आपका फॉर्म फिलिंग का सेक्शन ओपन होके आ चुका है। यहाँ पर चार सेक्शन में फॉर्म फिल करना होगा। पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का है, सेकंड है कम्युनिकेशन डिटेल्स का, उसके बाद है क्वालिफिकेशन का, उसके बाद है डॉक्यूमेंट एंड पेमेंट का। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका जेंडर होगा यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ चूज करना होगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ से आप कैलेंडर से चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ चूज करना पड़ेगा। उसके बाद नेशनलिटी में आपको इंडियन सिटीजन चूज करना पड़ेगा। यहाँ से आपको अपनी कैटेगरी चूज करनी पड़ेगी, जो भी कैटेगरी हो ओबीसी, जनरल, ईडब्ल्यूएस उसे चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको फादर्स का नेम एंटर करना पड़ेगा, तो जो भी फादर्स नेम हो एंटर करें। उसके बाद मदर्स नेम एंटर करेंगे। यहाँ से मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एग्जाम सिटी प्रेफरेंस देना है कि आप एग्जाम कहाँ पर देना चाहते हैं। यहाँ पर आप तीन प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो यहाँ पर आपका जो भी नियरेस्ट सिटी होगा वो अवेलेबल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इसका एग्जाम लगभग टीसीएस ही कंडक्ट कराएगा। तो यहाँ पर आपको सभी प्रेफरेंस देखने को मिल जाते हैं। तो जो भी आप यहाँ से चूज करना चाहते हैं अपने सिटी एंड स्टेट के अकॉर्डिंग यहाँ से चूज कर सकते हैं। तो तीन प्रेफरेंस यहाँ पर आपको देने हैं। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप एक्स सर्विसमैन हैं, तो इसे आपको नो कर देने हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या आप जो है गवर्नमेंट सर्विस है, अगर है तो यहाँ से आप यस करेंगे, अदरवाइज यहाँ से नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर क्या आप गुजरात दंगे से शामिल है, तो इसे आप यहाँ से यस या नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देने हैं। होगा जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका फर्स्ट स्टेज कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं डाटा सेव सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद आपका ये फर्स्ट स्टेप ग्रीन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके का ग्रीन हो जाएगा। उसके बाद सेकंड स्टेप आता है कम्युनिकेशन डिटेल्स का। अब आपको यहाँ पर एड्रेस फिल करना होगा, जो भी आपका एड्रेस होगा यहाँ से आप फिल करेंगे। यहाँ पर अपना एड्रेस लिखेंगे।
यहाँ से कंट्री सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करना है, तो जो भी आपका स्टेट होगा यहाँ से आप स्टेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड एंटर करना है। उसके बाद अगर आपका permanent address and correspondence address दोनों सेम है तो आपको इस यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आप इस यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर दोनों जगह पर सेम फिल हो जाएगा। उसके बाद इसे सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। अब जैसे आप इसे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे तो ये डिटेल्स भी आपका सेव हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा, यहाँ पर देख सकते हैं ये भी आपका ग्रीन हो चुका है। उसके बाद आपका आता है यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल्स का। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले टेंथ का डिटेल्स देना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको टेंथ का डिटेल्स एंटर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपने बोर्ड का नेम लिखेंगे कि आपका कौन सा बोर्ड था। उसके बाद यहाँ पर पासिंग ईयर सेलेक्ट करेंगे कि आपने टेंथ किस ईयर में पास किया था। उसके बाद यहाँ पर इंस्टीट्यूट का नेम लिखेंगे, जो भी आपका विद्यालय का नेम रहा होगा। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा कि मार्क सिस्टम कौन सा है, परसेंटेज है, सीजीपीए है या फिर ग्रेड है। तो जो भी होगा आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपने कितने मार्क गेन किए हैं उसे लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका मैक्सिमम मार्क क्या था उसे एंटर करेंगे। उसके बाद ये परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ट्वेल्थ का डिटेल्स देना है। यहाँ पर अपने बोर्ड का नेम लिखेंगे। उसके बाद किस ईयर में आपने ट्वेल्थ पास किया था उसे लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर इंस्टीट्यूट का नेम लिखेंगे कि आपने किस विद्यालय से पास किया था। उसके बाद यहाँ पर आप मार्क सिस्टम देंगे कि कौन सा सिस्टम है। उसके बाद यहाँ पर कितने मार्क आपने गेन किए हैं उसे लिखेंगे एंड यहाँ पर आप टोटल मार्क एंटर करेंगे। उसके बाद इसे भी सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका नेक्स्ट स्टेप आता है डॉक्यूमेंट एंड पेमेंट का। तो अब आपको यहाँ पर अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको फोटो अपलोड करने पड़ेंगे एंड आपको सिग्नेचर अपलोड करने पड़ेंगे एंड टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा और ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट एंड आपको यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा अगर आप OBC, EWS and SC ST candidate आते हैं। तो यहाँ से आपको क्लिक here करके चूज करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कौन सा फॉर्मेट लग रहा है यहाँ पर शो कर जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं 50 केबी से 80 केबी के बीच आपके फोटो का साइज होना चाहिए। तो आपको इस ड्रॉप फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके चूज करना है। उसके बाद यहाँ से अपलोड कर देना है। यहाँ पर जैसे आप अपलोड करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं ग्रीन टिक हो जाएगा, अर्थात आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। उसके बाद आप इसे व्यू करके एक बार चेक भी कर सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर फोटो की बात करें तो फोटो पर ऐसा मेंशन नहीं किया गया है कि आप डेट डालिए, किंतु आप उस पर डेट डाल सकते हैं और आपका जो फोटो होना चाहिए वो तीन मंथ से ज़्यादा पुराना ना हो। इसके नोटिफिकेशन में दिया गया था, मैंने आपको पहले भी इन्फॉर्म किया था कि किस प्रकार का इस बार फोटो लगेगा। हालांकि ये तो नहीं दिया गया है कि आप डेट डालिए, आपकी इच्छा हो तो आप उस पर डेट डाल सकते हैं, अदरवाइज नहीं भी डाल सकते, किंतु आपकी फ़ोटो जो होनी चाहिए वो तीन महीने से ज़्यादा पुरानी ना हो। तो ये चीज़ें आप ध्यान देंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से यहाँ पर आपको प्रॉपर फॉर्मेट में सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड करने पड़ेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो भी डिक्लेरेशन दिया गया है उसे आप यहाँ से टिक करेंगे।
और फ्रेंड्स यहाँ पर S C S T and female candidate का कोई भी फीस नहीं लगेगा। बाकी OBC, EWS and general candidate को हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ से आप इस ऑनलाइन पेमेंट वाले ऑप्शन पर भी डिक्लेयर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसे रीड करके एग्री करेंगे। उसके बाद इस कैप्चा को फिल करके यहाँ से सबमिट करेंगे। उससे पहले आप चाहे तो यहाँ से एक बार प्रीव्यू भी चेक कर सकते हैं। इस प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्रीव्यू ओपन होके आ जाएगा। यहाँ से आप एक बार चेक कर लीजिए, अगर आपका कुछ मिस्टेक होता है तो आप अभी यहाँ पर एडिट कर सकते हैं, किंतु सबमिट करने के बाद आप एडिट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप एक बार सारी चीज़ें अच्छे से रीड कर लीजिएगा। उसके बाद अगर आपका सब कुछ सही होता है तो इस कैप्चा को फिल करके इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे आप इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपका यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। अब आप यहाँ पर जिस भी मेथड से पेमेंट करना चाहते हैं पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सभी मेथड अवेलेबल है, debit card, credit card and UPI से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो जिससे भी आप पेमेंट करना चाहें यहाँ से आप पेमेंट करके उसके बाद आप अपना फाइनल प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा ऑप्शन आएगा और डायरेक्ट आपको इसकी वेबसाइट पर ले जाएगा जहाँ से आपने फॉर्म अप्लाई किया था और आपका इस तरीके से फाइनल प्रिंट आउट निकल जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं मैसेज दे दिया जाएगा कि your application form has been submitted successful, payment is successful. तो इस तरीके से फाइनल ऑटोमेटिक आपका प्रिंट मिल जाएगा और यहाँ पर आप इस प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फाइनल प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आपको सारा प्रोसेस बता दिया किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है। लाइव फॉर्म फिल करके हमने आपको दिखा दिया, फाइनल पेमेंट भी हमने आपको यहाँ पर करके दिखा दिया। बाकी फ्रेंड्स कोई प्रॉब्लम आए आप कमेंट कर दीजिएगा। बाकी आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर जो भी आपका फॉर्म फिलिंग में प्रॉब्लम आ रहा है मैं आपका सॉल्व कर दूंगा। तो चलिए इस तरीके से आप फॉर्म फिल कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।